NewsClick में आपका स्वागत है। काफ़ी दिनों से और ख़ास करके हाल के दिनों में पुलिस तंत्र चर्चा का विषय बना रहा है। ख़ास करके दिल्ली में नवंबर में हमने पुलिस कर्मचारियों को हड़ताल पर जाते देखा। दिसंबर में हमने jamia मिलिया में स्टूडेंट्स के ऊपर आक्रमण करते हुए देखा। JNU में हमने देखा किस तरीके से एबीवीपी के मेंबर्स को उन्होंने न जा न केवल शस्त्र लेकर अंदर जाने दिया है JNU के कैंपस में, लेकिन वो अपना काम करके आराम से घर भी लौट गए। ये सारी पुलिस की निगरानी में हुआ। तो ये इन सब चीज़ों के रहते और उत्तर प्रदेश में जिस तरह का हाल रहा है पुलिस तंत्र का, इन सब को लेकर आज हमारे साथ चर्चा के लिए हैं वरिष्ठ पुलिस अधिकारी विकास नारायण राय, जो कि रिटायर हुए director national police academy Hyderabad से। वो हरियाणा में भी काम, इनका काम रहा, ही वॉज अटैच्ड, मतलब हरियाणा काडर से जुड़े थे। उसके बाद समझौता में एसआईटी का भी नेतृत्व राय साहब ने किया। और पिछले दिनों इनकी इनकी इनके लेख और इनकी बातचीत हमने वीडियो और वेबसाइट्स पर और टीवी चैनल्स के ज़रिए भी सुनी। राय साहब, आपका स्वागत है न्यूज़ क्लिक में।
धन्यवाद।
क्योंकि आप डायरेक्टर भी रहे नेशनल पुलिस एकेडमी के, और अभी हाल में आपके एक इंटरव्यू में आपने एक बात पर जोर दिया कि हालांकि हम सैंतालीस में हमें आज़ादी मिली और बहुत कुछ बदला, संविधान मिला, एक लोकतंत्र का निर्माण हुआ, लेकिन हमारा जो पुलिस तंत्र है वो लगभग उसी तर्ज पर काम करता रहा है जिस तर्ज पर वो सैंतालीस के पहले करता था। उसके पीछे आपको क्या लगता है, क्या वजह है?
असल में देखिए, जैसे बाकी बहुत से और इंस्टीट्यूशंस हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के, तो उनमें भी एक डाइकॉटमी है, कॉलोनियल वर्सेस कॉन्स्टिट्यूशनल। कॉन्स्टिट्यूशन तो हमने ले लिया, that was a clean break from colonial past, लेकिन जो हमारे इंस्टीट्यूशंस थे वो तो ज्यों के त्यों रहे। उनमें बदलाव बहुत स्लोली स्लोली आता गया है, थोड़ा बहुत आता गया, और कुछ तो मैं कहूँगा और डिटोरिएट ही हुआ है।
तो पुलिस तंत्र भी इसी जो है वो जो टसल है कॉलोनियल वर्सेस कॉन्स्टिट्यूशनल की, उसमें घिरा हुआ है। पुलिस वाला इसमें विक्टिम भी होता है और वो फिर मतलब खुद शिकार भी होता है और शिकारी भी होता है। तो आप ठीक कह रहे हैं कि ट्रेनिंग जैसी हमारी बदली जानी चाहिए थी, नहीं बदली। हमने एक एफर्ट किया था अर्ली सेवेंटीज़ में, अगर आपने फॉलो किया एक गोरे कमेटी आई थी, प्रोफेसर गोरे थे जो टाटा इंस्टीट्यूट के सोशियोलॉजी के प्रोफेसर थे, उनके साथ कुछ बहुत अच्छे पुलिस ऑफिसर्स थे और ये बड़ी अच्छी ट्रेनिंग कमेटी थी। लेकिन वो ट्रेनिंग कमेटी जब मैं नेशनल पुलिस एकेडमी में गया तो मैंने देखा कि एक छोटे से ब्रीफ पीरियड के लिए तो वो उस पर काम हुआ, लेकिन फिर उसको लोगों ने छोड़ दिया। और उन्होंने जैसे इंटीग्रेशन की बात की थी कि भाई तमाम जो सब्जेक्ट्स हैं इंटीग्रेट होने चाहिए।
हम्म।
सबसे बड़ा इंटीग्रेशन तो कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हमारा होना चाहिए था।
हम्म।
भाई हमारे जितने लॉज हैं, अगर हमें अकल होती तो हम सबको एक कॉन्स्टिट्यूशन का पर्सपेक्टिव देते और ये कहते कि भाई आप लॉज को समझिए और उनको लागू कीजिए कॉन्स्टिट्यूशन के पर्सपेक्टिव में। ऐसा तो हो नहीं रहा है। अब जो कॉन्स्टिट्यूशन का पर्सपेक्टिव है, जो लॉ है, इनका जब टसल होता है तो उसमें मैं ये देखता हूँ कि जो लॉ है वो
वो हावी हो
हावी हो जाता है। और लॉ भी किसका लॉ हावी होता है? जो लाठी बिल्डर है उसका लॉ हावी हो जाता है। तो आप एक कल्पना कीजिए कि एक भीड़ को पुलिस कंट्रोल कर रही है, वहाँ तो कोई ना लॉयर है, ना वहाँ कोई ह्यूमन राइट है, ना वहाँ कोई हाई कोर्ट है, वहाँ तो कुछ भी नहीं। वहाँ तो वो पुलिस वाला है और वो है, दो ही है, वही सब कुछ है, उसी को डिसाइड करना है।
हम्म।
वो किस अंदाज में अपनी लाठी को यूज़ करता है ये डिपेंड करता है कि उसके अंदर की कंडीशनिंग क्या है। अगर वो कंडीशनिंग कॉन्स्टिट्यूशनल कंडीशनिंग है तो वो लाठी डिफरेंट तरह यूज़ होगी, और अगर वो कंडीशनिंग जो है अथॉरिटी की कंडीशनिंग है, कॉलोनियल कंडीशनिंग है, कोई और कंडीशनिंग है, पॉलिटिकल नेक्सस की कंडीशनिंग है, तो वो किसी और तरह इस्तेमाल होगी। ये स्टेटस आज के दिन भी हमारा चल रहा है। गोरे कमेटी को हमने बिल्कुल दरकिनार कर दिया। गोरे कमेटी की बहुत सी चीज़ें जो लागू हो सकती थी वो भी एक तरह से दरकिनार की गई। और जो पुराना हिसाब किताब था रेजिमेंटेशन का जोर है, जैसे अब हमारे यहाँ पुलिस में ट्रेनिंग में आप आएंगे रेजिमेंटेशन का बहुत जोर है। भाई रेजिमेंटेशन आपको क्यों चाहिए? आप तो एज ए रेजिमेंट तो आपको काम नहीं करना है, आपको तो लोगों में काम करना है। अब कम्युनिटी पुलिसिंग के कंसेप्ट आ रहे हैं और जहाँ पे वो थोड़े बहुत इस्तेमाल किए गए, जैसे केरला पुलिस है, अगर वहाँ इस्तेमाल किए गए तो वो बहुत अच्छी तरह welcome भी किए गए, लोगों ने उनको welcome किया, ओन किया है। और केरला में तो पिक्यूलियर चीज़ ये है कि चूँकि दो ग्रुप्स हैं पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स के, वही बारी बारी से सत्ता में आते हैं, तो दोनों ने उसको ओन कर लिया। क्योंकि लोगों ने ओन कर लिया तो इन्होंने भी ओन कर लिया। इनको पता है अगर तुम उसे डिसोन करोगे तो तुम्हारा नुकसान होगा।
मैं नहीं कहता कि वो कोई हंड्रेड परसेंट वो उनकी सक्सेसफुल है, लेकिन उन्होंने एक रास्ता आपको दिखाया है। लेकिन बाकी जगह तो बिल्कुल ही उल्टा हो रहा है। यहाँ जैसे यूपी में हम इस प्रेजेंट उसमें देखते हैं माहौल में कि कम्युनिटी पुलिसिंग के नाम पे आपने मिलिशिया पुलिसिंग शुरू कर दी।
इसके पीछे क्या वजह है?
असल में ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये एग्जिस्ट तो करती है, बट अब ये कि ये बहुत ज़्यादा इसलिए क्योंकि इसको एक पैटर्नेज मिल गया और एक ओपन पैटर्नेज मिल गया। पैटर्नेज और जगहों पे भी है, मतलब जो क्रिमिनल नेक्सस है पुलिस का, उसका पैटर्नेज, पॉलिटिकल पैटर्नेज और जगहों पर भी है। सटल है कहीं पे, कहीं कम है, कहीं ज़्यादा है, कहीं आप ये भी कह सकते हैं कि शायद उसको डिस्करेज भी किया जाता है और कहीं इनकरेज किया जाता है, लेकिन यहाँ पे बहुत ओपन हो गया। जिस दिन ये प्रेजेंट रजीम आया उस दिन से कहा गया कि साहब इनकाउंटर्स होंगे और उस दिन हम ख़त्म कर देंगे और क्रिमिनल्स को। लेकिन वहाँ समस्या है कि क्रिमिनल्स भी आप ही डिसाइड करते हैं कि भाई कौन क्रिमिनल है और कौन क्रिमिनल नहीं है। क्राइम के ऑब्जेक्टिवली तो डिसाइड होता नहीं वो। तो ये सब जो तमाम चीज़ें आती गई और एक बहुत बड़ी जो कमी है, आप पाएंगे कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन तो चाहे उसमें वो सेकुलर वर्ड हो ना हो, लेकिन उसका हर आर्टिकल दर आर्टिकल का सेकुलर ही आर्टिकल है, और आर्टिकल दर आर्टिकल इक्वालिटी की बात करता है, आर्टिकल दर आर्टिकल जो है वो कमज़ोर को एम्पावर करने की बात करता है। लेकिन जो पुलिस जब एक्ट करती है, एक आदमी जब पुलिसमैन बनता है तो उसको वो आता तो इसी सोसाइटी से, जैसे सोसाइटी बटी हुई वहीं से आता है। लेकिन ये वजह नहीं है कि उसको आप ठीक नहीं कर सकते, बशर्ते आप उसकी डीकंडीशनिंग करें। वो जिस कंडीशनिंग से आता है, अगर आपका पास कोई प्रोसेस उसको डीकंडीशनिंग करने का, मुझे दो तीन ट्रेनिंग एकेडमीज़ का डायरेक्टर रहने का इत्तेफाक हुआ है और मैंने कोशिश की कि हम डीकंडीशनिंग क्या कर सकते हैं, और हमने डीकंडीशनिंग में पाया कि ये संभव है कि डीकंडीशनिंग की जा सकती है। एक हमने उसको एक इक्वेशन दिया था, इक्वेशन था संवेदी पुलिस सशक्त समाज। वो इक्वेशन ये था कि अगर आप पुलिस को इस तरह संवेदी कीजिए कि समाज के सशक्त होने में उसका फ़ायदा है, क्योंकि समाज जब सशक्त होगा तो वो आपको सुनेगा। और ये हमारा हिंदुस्तान में तो नहीं है, लेकिन कुछ देशों में है, जहाँ समाज सशक्त है तो वो पुलिस की बात सुनता है, और वो इसलिए सुनता है क्योंकि पुलिस की लेजिटिमेसी में उसको विश्वास है। मतलब पुलिस जो कह रही है वो ठीक कह रही है, वो कानून के हिसाब से चलती है, वो कानून से इतर नहीं जाती है, वो किसी के कहने से नहीं चलती है, वगैरह वगैरह। ये अगर उनको विश्वास हो तो वो आपकी बात को सुनते हैं। लेकिन ये सुनेगा वही जो समाज को जब आप मजबूत करेंगे। अगर आप समाज को कमज़ोर करेंगे तो वो समाज आपको सुनेगा नहीं, आप में ट्रस्ट नहीं करेगा, आपको एक तरह से वो कहना चाहिए डरेगा, घृणा करेगा, अविश्वास करेगा, वगैरह वगैरह। तो हमारा रिलेशन कुछ ऐसा ही है।
और डीकंडीशनिंग होती नहीं है, आप आते हैं जैसे आधा गिलास भरा है उसमें मैं थोड़ा सा जूस मिला देता हूँ, थोड़ा दूध मिला देता हूँ, थोड़ा और कर देता हूँ, मतलब उनको वर्दी पहननी आती है, उनके पास हथियार चलाना आता है, अरेस्ट करना आता है, रिमांड लेना आता है, एफ I R दर्ज करना आता है, वो पुलिस वाला हो गया। वो पुलिस वाला नहीं हुआ। वो पुलिस वाला तो तभी होगा ना जब उसको कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके दिमाग में बैठा होगा, और उसके दिमाग में तो अथॉरिटी बैठी होती है कि मैं अरेस्ट कर सकता हूँ, मैं पीट सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ। ये इस कहना चाहिए कि परिधि में वो घूम रहा है, और इस परिधि में जब उसका किसी और से संबंध बन जाता है या हाथ मिला लेते हैं तो वो कर लेते हैं, वैसे ही करते हैं। अब यूपी में ऐसा नहीं कि कोई एक सडनली पुलिस जो है वो उस रंग में रंग गई जिसमें कि हम आज उसको देख रहे हैं, ऐसा नहीं है। और ऐसा नहीं कि बाकी जगहों पे वो उस रंग में कम है या और ज़्यादा है, ये भी ऐसा भी नहीं है। ये तो जो पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन है उस पर डिपेंड कर रहा है। मतलब पुलिस आज के दिन अपने पॉलिटिकल मास्टर की इमेज में रिफ्लेक्ट हो रही है, दिल्ली में भी और यूपी में भी। दिल्ली में पॉलिटिकल मास्टर इनके होम मिनिस्टर साहब हैं। होम मिनिस्टर साहब का जो गुजरात का, गुजरात में होम मिनिस्टर है, तो वहाँ का जो इनका काम करने का तरीका यही था कि जो कॉम्प्लिसिटी थी वो बहुत ही कहना चाहिए एक मतलब उस लेवल की थी जहाँ सब कुछ संभव है, हम कुछ भी करा सकते हैं, ऐसी कॉम्प्लिसिटी थी पुलिस के साथ। वही यहाँ पे आपको दिल्ली में रिफ्लेक्ट हो रही है। मैं तो ये समझता हूँ कि दिल्ली पुलिस फिर भी काफ़ी जो है वो शायद अंदर से या कुछ ना कुछ रूप में उसको अभी एब्जॉर्ब कर रही है, पूरी तरीके से वैसी नहीं हो पाई है। यूपी में भी जो पॉलिटिकल मास्टर हैं उन्हीं की इमेज में रिफ्लेक्ट हो रही है पुलिस, और जो वो पॉलिटिकल मास्टर हैं उनके बारे में सबको पता है वो क्या कहते हैं, ओपनली कह रहे हैं वो तो, तो उन्होंने कुछ छुपाया तो है नहीं, तो पुलिस भी उसी रूप में रिफ्लेक्ट हो रही है।
हाँ।
अगर बेसिक रूप से आप स्ट्रांग होते, मैं एक बात ख़त्म कर दूँ, अगर ट्रेनिंग में आपको डीकंडीशन कर दिया गया होता, उन चीज़ों को आपके दिमाग से निकाल दिया गया होता और नई चीज़ें डाल दी गई होती जो संविधान चाहता है,
आज तो उसकी भी संभावना कम हो गई है।
आज तो उसकी भी संभावना आप ठीक कह रहे हैं कम हो गई है।
तो उसको नज़र में रखते हुए क्या आपको लगता है कि आज भी जिस तर्ज पर पुलिस तंत्र टिकी हुई है वो वही पुरानी कॉलोनियल जो वक्त पर जो हमें मिला था नेशनल मतलब police act, national police act, उसी तर्ज पर आज भी चल रहा है? मतलब आयरिश कॉन्स्टेबुलरी का अगर मॉडल था उस ज़माने में कॉलोनीज़ के लिए, जबकि लंदन के लिए जब वो सोच रहे थे पुलिस तंत्र का तो उन्होंने कम्युनिटी पुलिस का सोचा। तो मैं ये जो फ़र्क है ये आज भी है, लेकिन आज़ादी के बाद भी आयरिश कॉन्स्टेबुलरी मॉडल का चालू रखना ये क्या दर्शाता है?
ये असल में सही बात यह है कि हमारे जो पॉलिटिकल लीडरशिप आप देखिए फिफ्टीज़ में सिक्सटीज़ वगैरह में बड़ी विजनरी थी, लेकिन उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया बिल्कुल भी। जैसे अभी सेक्शन 144 है हमारा, एक छोटा सा सेक्शन है 144। सेक्शन 144 तो कभी अंग्रेज़ों ने तो अडॉप्ट किया नहीं उसको, हमें तो दे गए वो, उन्होंने अडॉप्ट नहीं किया। वो सेक्शन 144 बदल जाता है अनलॉफुल असेंबली में। अनलॉफुल असेंबली उन्होंने 1980s में अपने यहाँ ख़त्म कर दी, वो पूरे सेक्शन ही ख़त्म कर दी। उन्होंने कहा ये पूरी तरह अनडेमोक्रेटिक चीज़ है, लेकिन हम उसको चलाए जा रहे हैं
हमें बड़ा प्यार है अपने कलोनी, हाँ,
अनलॉफुल असेंबली। फिर हमने 120 भी कॉन्स्पिरेसी रखी हुई है। मतलब अंग्रेज़ों ने कानून इस तरह बनाया था कि किसी को भी किसी भी समय पकड़ के बंद किया जा सकता है और उसको कितना भी सीरियस बनाया जा सकता है उस सारे एसोसिएशन को। जैसे अभी यूपी में क्या हो रहा है, आपने पूरे यूपी में 144 लगा दिया। 144 क्या है कि अगर आपकी असेंबली होगी वही पाँच या पाँच से ज़्यादा लोगों की, तो ये एक गैरकानूनी बात है। ये क्यों लगाया गया? इसलिए इसको इस्तेमाल होता है कि भाई अनलॉफुल असेंबली में कोई ना कोई आप कानून आपको टूटना चाहिए। तो कौन सा कानून आपने तोड़ा? एक सौ चौवालीस तोड़ा। अरे भाई एक सौ चौवालीस तो हमने क्या तोड़ा, हम तो खाली खड़े हैं एसोसिएशन की बात कर रहे हैं। अब एक सौ चौवालीस जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, फ्री असेंबली का, असेंबली का जो राइट है, उस राइट के ठीक क्लैश करता है और पूरे स्टेट में लगा हुआ है।
पीसफुल असेंबली का।
कायदे से तो इसको किसी भी कोर्ट को, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देना चाहिए। एक चीज़ और समझिए कि पुलिस रिफॉर्म कुछ भी होगा ना, जब तक उसके साथ करस्पॉन्डिंग जुडिशियल और लीगल रिफॉर्म नहीं होगा, उस पुलिस रिफॉर्म का कोई फ़ायदा नहीं। वो जो मर्जी आप उसको पुलिस रिफॉर्म के नाम पे इस्तेमाल कर लीजिए। दो बड़े रिफॉर्म हुए, मैं जब बात ही आई है देखो इस इस सेंचुरी में, एक तो मालीमत कमेटी थी, जुडिशियल रिफॉर्म की बात करती थी। मालीमत कमेटी बनाई गई थी जब आडवाणी जी होम मिनिस्टर थे और मिस्टर जेटली उनके लॉ मिनिस्टर थे, और उसका जो एम था वो एम क्या था, नाम तो उसका बहुत है मालीमत कमेटी का, बट उसका एम सिर्फ ये था कि सब सजाएं कम हो रही हैं और देरी लग रही सजाएं देने में, तो इसलिए लोग इनसिक्योर हैं, तो इसको बढ़ाया जाए। जब प्रकाश सिंह जजमेंट आता है पुलिस कमेटी रिफॉर्म्स का, और वो जजमेंट मेरे ख्याल 2006 वगैरह में आया शायद, तो वो उसमें क्या है, उसमें डीलिंकिंग की बात की गई।
जी जी।
उन्होंने कहा भाई पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव और जो सिविल एग्जीक्यूटिव है उससे पुलिस को डीलिंग कर दो, क्योंकि पुलिस अभी उनके नीचे दबी हुई है वगैरह वगैरह। वो भी एक फेल्ड चीज़ है। क्यों फेल्ड है? क्योंकि जहाँ डीलिंकिंग है, आपने सीबीआई चीफ को दो साल का टेन्योर दिया हुआ है, आईबी चीफ को दो साल का दिया हुआ है, और भी उन लोगों को कई एश्योर दिया हुआ है, तो वो क्या कर रहे हैं? वो डीलिंकिंग ऐसे नहीं हो सकती जैसे कि हम सोचते हैं कागज़ पे हो जाएगी, क्योंकि वो इतना क्लोजनिट काम है कि उसमें डीलिंकिंग की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है नहीं। उसको आपको किसी दूसरे तरह टैकल करना पड़ेगा। असल में जब तक आप लॉज को ये नहीं देखोगे कि लोगों की नज़र से लॉ कैसा होना चाहिए जिसमें उनको रिलीफ मिले, उनकी रिलीफ तो कुछ और है, आप उनको कोई और रिलीफ दे रहे हो।
मतलब आप देखिए जो गरीब है वो तो चाहता है स्टेट आए मेरे पास, मेरे पास चल के स्टेट आए, हम उसको स्टेट से अलग करना चाहते हैं। अगर आप ऐसी कोई रिलीफ दे रहे हैं तो उसको क्या फ़ायदा, उसको तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ें ज़रा सी जो रिफॉर्म्स की बात की गई और कमेटीज़ बनाई गई, वो थोड़ा सा हमें दोबारा एक सोचने की ज़रूरत है। और जो लोग पॉलिटिकल लीडरशिप में हैं, जो विजनरी लोग हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि अगर आपको वास्तव में एक अच्छी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम देना है तो आपको इस नज़र से देखना पड़ेगा इसे।
एक चीज़ बताइए, हिंदुस्तान में हमेशा जब भी पुलिस पर बात आती है तो हमेशा ये कहा जाता है कि हमारे यहाँ पुलिस कम है जितनी होनी चाहिए। यूनाइटेड नेशंस का जो रिकमेंडेड रेशो है 222 प्रति लाख आबादी के लिए, उससे बहुत कम है। और इस बात को कहते हैं कि हमें और पुलिस की भर्ती करनी चाहिए, वो अपनी तरफ एक ज़ोर दिया जाता है। और ये बता कर कि, कि पुलिस क्योंकि कम है लिहाजा वो अपना काम पूरी तरह के कर नहीं सकती है, और उसमें फिर और दूसरी चीज़ें आ जाती हैं कि वीआईपी ड्यूटीज़ में पचास हज़ार लगे हैं, काम करते हैं तो आठ घंटे से ज़्यादा जिसके के लिए ओवर टाइम नहीं दिया जाता है <laughs> अधिकांश लोगों को। आ, कुछ लोग तो चौदह चौदह घंटे रोज़ाना काम कर रहे हैं, एक तरफ वो, दूसरी तरफ जैसा कि आपने भी जिक्र किया कि दो चीज़ें हैं, एक तो पुलिस वालों की अपनी खुद की शिकायतें हैं, दूसरी जो आम जनता की पुलिस वालों के। तो इन दोनों, ये दोनों चीज़ों को अगर नज़र में रखें और पुलिस की संख्या को हम नज़र में रखें, तो क्या आपको लगता है कि हमारे सबसे बड़ी कमज़ोरी जहाँ तक पुलिस तंत्र का है वो उसकी संख्या से लेकर है, उसके अधिकार से लेकर है, मतलब जो कानून है उनको लेकर है, या ये पुलिस के जो कॉम्पोजिशन है उसको भी लेकर? क्योंकि ये भी एक ताज्जुब भरी बात है कि चाहे वो एससी का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, शेड्यूल कास्ट का होना चाहिए, जो शेड्यूल ट्राइब का होना चाहिए, जो विमेन का होना चाहिए, माइनॉरिटीज़ का होना चाहिए पुलिस तंत्र में, उसमें बहुत ही कम आ, मात्रा में उनका, उनकी भागीदारी है पुलिस तंत्र में।
ये सब कमियां तो हैं और इन कमियां की वजह से पुलिस की वर्किंग में फ़र्क भी पड़ता है, लेकिन जो असली कमी है अगर आप मुझसे पूछिए, क्योंकि पुलिस आपको कहीं कम तो नज़र नहीं आती, कम से कम दिल्ली जैसी जगह में तो पुलिस आपको कहीं कम नज़र नहीं आती।
सही है।
आपको गाँव में रूरल जो पुलिसिंग है वहाँ तो पुलिस नज़र नहीं आती, और जहाँ पे पुलिस नज़र नहीं आती और जहाँ पुलिस नज़र आती है वहाँ पे अगर आप क्राइम को भी कंपेयर करिए तो आपको कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं महसूस होगा। अभी मैं shaheen bagh एक दिन गया था तो मैंने देखा कि वहाँ पे दसियों हज़ार लोग इकट्ठे हैं और पुलिस वाले तो दो चार ही थे, वो तो बड़ा शांतिपूर्वक सारा काम चल रहा था। और आप लखनऊ में देखिए तो वहाँ पे 2000 पब्लिक के सामने जो है 500 पुलिस वाले हैं और दे दमादम पत्थर भी चल रहे हैं और लाठी भी चल रही है और वायलेंस भी हो रहा है।
तो नंबर का फ़र्क तो है, लेकिन नंबर का फ़र्क असली जो है वो है क्राइम इन्वेस्टिगेशन वाली फील्ड में। असली समस्या ये सब नहीं है, असली समस्या है कि पुलिस सेंसिटाइज नहीं है।
हम्म।
आप जब तक कम्युनिटी ओरिएंटेड पुलिस नहीं होगी और कॉन्स्टिट्यूशनली सेंसिटाइज पुलिस नहीं होगी, तब तक आप जितनी बड़ी संख्या बढ़ा लीजिए, आपने 2000 आपके पास लोग हैं जो आ, सही नहीं है और उनको बढ़ा के आपने 4000 कर दीजिए सही नहीं है, और फिर 10000 कर दीजिए सही नहीं है, तो वो तो आप बोझा अपना बढ़ा रहे हो ना, आप लाइबिलिटी बढ़ा रहे हैं।
हम्म। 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 जब से आतंकवाद एक बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है और सारा ध्यान उस पर केंद्रित है, पैसे भी उस पर खर्च किया जा रहा है। दिल्ली में ही अगर आप देखें तो पुलिस वाले जो जिन्हें अगर आप बात भी करें, अगर गाड़ी खड़ी है उनकी किसी चेक पॉइंट पर अगर उनसे बात करें, कोई औरत भी जाकर उनको कहे कि ये फ़लाँ व्यक्ति मेरे साथ छेड़खान कर रहा है या ये देखिए ये गलत काम कर रहा है, तो वो हस्तक्षेप नहीं कहते, कहते हम तो एंटी टेरर ड्यूटी में है मैडम, हम नहीं कर, हम ये हमारा काम नहीं है। मेरे कहने का मतलब है कि आतंकवाद के नाम पर भी बहुत सारी चीज़ क्या आ, पुलिस तंत्र का काम normal law and order, crime detection, investigation से हटकर पूरी तरह इस तरफ चला गया है।
ये भी ठीक है क्योंकि काफ़ी बजट जो है ना वो आपका डाइवर्ट हो गया है।
हम्म।
अभी आप पाएंगे कि मॉडर्नाइजेशन के नाम पे क्या क्या चीज़ें ली जाती हैं, हथियार लिए जाते हैं। भाई आप इतना वेपन क्यों देना चाहते हैं?
हम्म।
एक बटालियन में मान लीजिए 900 लोग हैं तो 900 वहाँ पे राइफल का क्या ज़रूरत है?
हम्म।
आप तो सिविलियन सिचुएशन से डील कर रहे हैं ना। आप ठीक कह रहे हैं कि एंटी टेररिज्म के नाम पे काफ़ी पैसा जो है डाइवर्ट होता है, इसमें कोई शक नहीं है, और वो पैसा डाइवर्ट होना चाहिए हमारे मॉडर्नाइजेशन के नाम पे। मतलब हम बजाय मॉडर्नाइजेशन के नाम पे हम मिलिट्राइजेशन कर रहे हैं। उस मिलिट्राइजेशन
मतलब सिविलियन पुलिसिंग की तब को कर, को नज़रअंदाज किया जा रहा है एक तरीके।
जो सिविलियन नेचर है पुलिसिंग का, उसको नज़रअंदाज हम कर रहे हैं।
जी जी जी।
भाई आप एक पुलिस स्टेशन में अगर बैठिए तो पुलिस स्टेशन में आप पाएंगे कि 90% टाइम और एनर्जी पुलिस की जो है उन मामलों को डील करने में खर्च हो रही है जिसका क्राइम से या कोई हीनियस क्राइम से या एंटी टेररिस्ट क्राइम से कोई लेना देना नहीं। तो उस 90% पे जोर देना ज़रूरी है ना। अगर आप उसी 10% पे जोर देते रहेंगे तो उसी 10% पे आपके बजट भी जाते रहेंगे। और आप ठीक कह रहे हैं कि ये मिसमैच है।
लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि एक तरफ आतंकवाद का हवा बहुत बना कर रखा है, लेकिन जैसे ही तहकीकात की बात होती है और हिंदुत्व आतंकवाद का जिक्र आता है तो वहाँ वही प्रक्रिया रुक जाती है या गड़बड़ा जी गड़बड़ा जाती है। अब जैसे समझौता वाला मामला लें, जिसके साथ आपका ताल्लुक भी रहा है क्योंकि एसआईटी का नेतृत्व आपने किया था। इस समझौता वाले पर आप कुछ रोशनी डाल सकते हैं? क्योंकि ये समझ में नहीं आता है कि कोई हादसा हुआ इतना बड़ा जिसमें कि लोग मारे गए इतनी बड़ी संख्या में, बम विस्फोट हुआ, ये भी सब जानते हैं, उसमें जिन लोगों के खिलाफ आरोप थे और जो सबूत थे वो अचानक जब ट्रायल आता है तो गायब हो जाते हैं या पेश नहीं होते। ये समझ में नहीं आया है कि क्या हो रहा है।
ये तो बड़ा क्लियर है कि समझौता की जो प्रोसिक्यूशन है वो तो डिलिबरेटली किल की गई है और वो डिलिबरेटली प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी के द्वारा ही क्लिक किल की गई।
जी।
जब तक प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी पूरा अगर शौक से उसको देखते हैं,
लेकिन ट्रायल तो यूपीए के दौर में शुरू हो गया था।
ट्रायल तो शुरू हो गया, लेकिन जो क्रूशियल स्टेजेस आती हैं एविडेंस की, वो क्रूशियल स्टेज इनकी बाद में आती गई हैं।
हम्म।
और जब क्रूशियल स्टेज में यूपीए के ज़माने में जहाँ तक मुझे ख्याल आता है कि उन्होंने कईयों ने कन्फेशंस किए थे, कन्फेशन रिकॉर्ड किए गए थे, वो लोग कन्फेशंस यहाँ पे चले नहीं, कोर्ट में नहीं चले।
जी। अरे हाँ।
और तरह तरह की और थियरीज कोर्ट के बाहर बताई गई और कही गई और बड़े जिम्मेदार लोगों के द्वारा कही गई। लेकिन सबसे जो ताज्जुब की बात है वो ये कि ना तो जो यूपीए सरकार ने जो प्रोसिक्यूशन जो केस फाइल किया था वही केस ये सरकार भी चलाती रही।
हम्म।
अगर आपको एक डिफरेंट थियरी पता चल गई थी तो आपका काम था कि आप उस केस के बजाय दूसरा केस शुरू करते, आप नई तरीके से जो है एक चार्जशीट फाइल करते।
हम्म।
अब तो सीआरपीसी में प्रोविज़न है कि अगर आपके पास एडिशनल कोई एविडेंस आ गई है तो आप उस एडिशनल एविडेंस की बेस पे एक और चार्जशीट फाइल करिए।
हम्म।
आप एविडेंस के बेस पे जो नई आपकी स्टोरी बन रही है उस स्टोरी को फाइल कीजिए। इस सरकार ने कोई नई स्टोरी फाइल नहीं की, इस एनआईए ने कोई पुरानी स्टोरी को ही ये पकड़ के खींचते रहे, उसमें लूप होल बनाते रहे, उसके लोगों को बैठाते रहे और उसको फेल कराते रहे।
और पुरानी पर ही। और ये mekka masjid में भी लगता है यही हुआ।
सब में सब में इन्होंने यही किया। लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, वो ये है कि आपको 2007 के ये केसेस हैं, समझौता भी और mekka masjid भी और अजमेर शरीफ ब्लास्ट, ये सब एक ही मॉडस ऑपरेंडी है, एक ही लोगों के किए हुए हैं, malegaon वगैरह।
मैं चाहूँगा। जी। mekka masjid, हाँ जी। हाँ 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 हाँ। हम्म।
और वो चूँकि बड़े बड़े कांड थे तो एक तरह से एक प्रोफाइल बनता है। लेकिन मैं उनकी बात नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ इसके बाद छोटे छोटे कांड बहुत हुए हैं।
हम्म।
अगर उन छोटे छोटे कांडों को इकट्ठा किया जाए तो एक बहुत बड़ा प्रोफाइल बनता है हिंदू टेरर ग्रुप्स का।
हम्म।
कोई ज़रूरी नहीं कि ये हिंदू टेरर ग्रुप्स किसी बड़े अम्ब्रेला ग्रुप या अम्ब्रेला संगठन के साथ ही कनेक्टेड हो, ये अपने आइसोलेटेड इंडिपेंडेंट ग्रुप्स भी हो सकते हैं।
हम्म।
लेकिन इनके साथ जैसे इनको जोड़ के देखा जाना चाहिए था, जैसे इनके साथ एक इंटेलिजेंस ऑपरेशन के थ्रू इनमें इन्फिल्ट्रेट करके और इनके जो डिज़ाइंस थे और जो डिज़ाइनर्स थे वो सारे के सारे एक्सपोज होने चाहिए थे, वो नहीं किए गए।
और वो न congress सरकार ने की है और ये सरकार तो कितना करेगी मैं नहीं कह सकता हूँ।
जैसा हमने शुरू में बात करी कि पुलिस तंत्र के ऊपर लोगों का विश्वास पहले भी ज़्यादा नहीं था। मतलब ये जो अपने हिंदुस्तान में चाहे वो आज़ादी के पहले या आज़ादी के बाद पुलिस के ऊपर भरोसा लोगों का कम ही रहा है। अगर आप किसी और इंस्टीट्यूशंस के मुकाबले में देखें तो पुलिस पर भरोसा सबसे कम है। और उसमें पुलिस के अपना जिस तरीके से उनका योगदान रहा है इस इस कि वो इसको तोड़ नहीं सके हैं, उनकी छवि बेहतर नहीं हो सकी है, उसके लिए भी बहुत कुछ इल्ज़ाम उनके ऊपर आएगा। लेकिन एक नागरिक होने के नाम पर हमारे सामने एक दूसरी किस्म की चुनौती आती है, वो ये कि हम फिर भरोसा किस पर करें?
हाँ बिल्कुल, ये तो सवाल आपका जायज़ है, इसमें कोई शक नहीं। और इसका उपाय यही है कि आपको जब तक आप वो पुलिस नहीं तैयार करोगे जिसको ये पता चले कि तुम्हारा स्टेक जो है वो नागरिक को मजबूत करने में। जब आप नागरिक, एक हमने छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया था जब मैं हरियाणा पुलिस एकेडमी का डायरेक्टर था, तो उसमें मैं डीजी लॉ एंड ऑर्डर भी था। तो हमने क्या किया, एक पुलिस स्टेशन मधुबन में है वो एकेडमी, करनाल में, तो मधुबन पुलिस स्टेशन भी बगल में था। हमने कहा वो पुलिस स्टेशन को एकेडमी चलाएगी। तो वो स्टेशन को एकेडमी कैसे चलाएगी? इसलिए चलाएगी कि जो कुछ जाब्ते में लिखा हुआ है बिल्कुल वही होगा वहाँ पे पुलिस स्टेशन। और वो पुलिस स्टेशन इतना पॉपुलर हुआ, इतना पॉपुलर हुआ कि मतलब गांव से लोग बराबर ये कहने के लिए आते थे कि साहब ये पुलिस स्टेशन ऐसे ही चलना चाहिए। और हमारे ट्रेनीज जाके उनको चलाया करते थे। ट्रेनीज भी वो जो इन सर्विस ट्रेनी थे वो भी होते थे, और जो नए रिक्रूट्स थे वो भी होते थे। बहुत से इन सर्विस कोर्सेज भी होते हैं। ये वो एनोलॉजी वो थी जो मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल की एनोलॉजी है। मतलब आपको हर मेडिकल कॉलेज के साथ एक हॉस्पिटल अटैच होता है, तो आप मेडिकल कॉलेज में जो पढ़ते हैं हॉस्पिटल जाके प्रैक्टिस करते हैं, वही प्रैक्टिस करते हैं आप, उससे अलग नहीं करते। इंजेक्शन जैसे बताया वैसे ही लगाते हैं, ऑपरेशन जैसे करना वैसे ही करते हैं, डायग्नोज जैसे करनी वैसे ही करते हैं, इन्वेस्टिगेशन जैसे करना वैसे ही करते हैं। और उससे आपके दिमाग में ये विश्वास पैदा हो जाता है कि यही तरीका ठीक है। और डॉक्टर जाके कोई दूसरा तरीका थोड़ी अडॉप्ट करता है, फील्ड में जाके वही करता है। तो हमने कहा यही हम यहाँ पे करेंगे। तो ये लोग जब देखेंगे कि इसी तरीके से सब सही हो सकता है तो उनको छोड़ दीजिए जिनकी नीयत ख़राब है, लेकिन अगर आपकी नीयत ठीक है तो आप वैसे ही करना चाहेंगे, आप दूसरी तरह से नहीं करना चाहेंगे। तो लेकिन ये तरीका हमारा चला नहीं। चला इसलिए नहीं क्योंकि कुछ दिनों के बाद पॉलिटिशियंस को प्रॉब्लम हो गई, और जब मैं उस पोजीशन से हट गया तो हमारे पुलिस वालों को ही प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि उनका भी तो अपना स्टेक है कि ये चीज़ें इस तरीके से ना चलें। मैं ये कह रहा हूँ कि जो बात मेरी उस मोटी मोटी समझ में आई वो ये थी कि अगर आप पब्लिक को एम्पावर करते हैं, हमने वहाँ उनको ये एम्पावरिंग एक्ट दिए थे। एक यूपीए सरकार ने एक अच्छा काम किया था, उन्होंने छः सात एम्पावरिंग एक्ट बनाए थे, RTI बनाया, फूड एक्ट बनाया, ये बनाया, वो बनाया, सारे जो एम्पावरिंग एक्ट बनाए, वो एम्पावरिंग एक्ट भी हमने कहा कि आपको लागू कराना है। यहाँ पब्लिक अगर आती है तो ये एम्पावरिंग एक्ट उन्हीं के लिए तो है, तो आपको उनको बताना है कि आप बहुत सी चीज़ें इन एक्ट के मदद, के मदद से पूरी कर सकते हैं।
तो अगर आप पब्लिक को एम्पावर कीजिए तो पब्लिक आप में ट्रस्ट करती है, और जब ट्रस्ट करती है, आपकी इज्जत करती है, फिर वो हर तरह से आपको कोऑपरेट करती है।
लेकिन यहाँ तो उल्टी गंगा बह रही है।
उल्टी गंगा इसलिए बह रही क्योंकि आप उस कमज़ोर बनाते हैं पब्लिक को, आप हर तरह से कमज़ोर बनाते हैं। आप उसको सुनेंगे नहीं, आप फिर उसके मतलब इज़्ज़त नहीं करेंगे, आप उसको और मतलब तरह तरह से कमज़ोर किया जाता है, सीधी बात।
नहीं तो उसमें फिर इस जिस तरीके से आज लोग आ, सड़कों पर आकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या हमारे सामने बस वही एक रास्ता बचा है पुलिस के ऊपर दबाव डालने का, एक नैतिक जवाब, एक दबाव डालने का, जिससे कि वो आ, लोगों को प्रताड़ित ना करें?
नहीं, पुलिस और इसको हमें समझना चाहिए कि जो आज का धरना प्रदर्शन है पुलिस वर्सेस एजिटेटर नहीं है। ये तो हमारा धरना प्रदर्शन सीधी सीधी बात है कि उस पॉलिटिकल हाँ उसके उसके ख़िलाफ़ है।
केंद्र सरकार के खिलाफ है। हाँ।
पुलिस तो चूँकि बीच में उसको आना होता है इसलिए वो आ जाती है, और इसे हमें देखना भी ऐसे चाहिए कि ये है तो वही चीज़। अब यह है कि लोग तो आएंगे, क्वेश्चन ये है कि अगर आप ऐसी पुलिस हैं जिसमें लोगों का ट्रस्ट है तो आपका क्लैश नहीं होगा। इस तरह के धरना प्रदर्शन है। मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ आपको कि अगर आप ऐसी पुलिस हैं कि जो आदमी धरना प्रदर्शन कर रहा है उसका आप में ट्रस्ट है, कभी क्लैश नहीं होगा। लेकिन अगर आप ऐसी पुलिस हैं कि जिनमें आप उनका ट्रस्ट नहीं है, जैसे कि यूपी में आपको नज़र आया, तो वो फिर क्लैश होगा ही होगा।
यूपी में आज के लिए इतना ही। आ, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये न्यूज़क्लिक में बस इतना ही, लेकिन आपको अगर कोई सवाल या कोई आपकी प्रतिक्रिया है इस प्रोग्राम को लेकर, ज़रूर हमें लिखें। देखते रहिए न्यूज़क्लिक।